हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको urdu poetry video editing करना सिखाऊंगा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इसके लिए आपने प्ले स्टोर से InShot एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जो कि एक वीडियो एडिटर है। तो सिंपली इसे डाउनलोड करके आपने इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फ़ोटोज़ और वीडियोस का सेशन मिल जाता है। अगर आप फ़ोटो को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर फ़ोटो को कर सकते हैं, अगर आप वीडियोस को करना चाहते हैं तो यहाँ से आप वीडियोस को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक फ़ोटो को सिलेक्ट करता हूँ और इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर फ़ोटो हमारा आ चुका है। इसके बाद यहाँ पर आपको कैनवास का ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर यूट्यूब की साइज़ सिलेक्टेड है, तो हम यहाँ पर टिकटॉक की साइज़ को सिलेक्ट करेंगे और इसको हम एडजस्ट करेंगे इस तरीके से। आप इस तरीके से भी इसे फुल कर सकते हैं एक स्क्रीन में और इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी वीडियो लेंथ जो है वो सिर्फ फाइव सेकंड्स है। अगर आप इसे बढ़ाना चाहते हैं, इसकी ड्यूरेशन बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपने इसको सिलेक्ट करना है इमेज को, और इसके बाद यहाँ पर आपको ड्यूरेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आपने इस पर क्लिक करना है और पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर मैं टेन सेकंड लिखकर ओके पर क्लिक करूँगा, अगेन ओके पर। तो यहाँ पर फाइव सेकंड वाली हमारी इमेज जो है अब टेन सेकंड्स की हो, हो गई है। इसके बाद यहाँ पर हम इस वीडियो में ब्लैक लेबल को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर पी आई पी करके ऑप्शन आपको मिल जाता है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर ब्लैक लेबल के ऊपर, तो यहाँ पर हमारा ब्लैक लेबल आ चुका है हमारी वीडियो में। तो इसके बाद हम टेक्स्ट को ऐड करेंगे यहाँ पर, तो ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है टेक्स्ट को ऐड करने के लिए। तो यहाँ पर हमने उर्दू टेक्स्ट जो है वो कॉपी करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर सिंपली मैं पेस्ट करूँगा उसे और यहाँ पर कुछ हिस्सा जो कि ब्लैक लेबल तक आ सके वो मैं रखूँगा, बाकी यहाँ पर डिलीट करूँगा। तो यहाँ पर मैं इसे कट कर देता हूँ और इसके बाद ये हिस्सा हम ब्लैक लेबल पर रखेंगे। इसकी साइज़ थोड़ी छोटी कर लेते हैं इस तरीके से। और अगर आप इस टेक्स्ट को एनिमेशन देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप कोई एक एनिमेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये एनिमेशन सेलेक्ट कर ली है। और अगर आप टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये मैं रखता हूँ, या फिर ब्लू कलर ब्लैक पर सही लगता है तो यहाँ पर ब्लू कलर रख लेते हैं।
तो यहाँ पर वाइट ही रख लेते हैं। इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। तो ये कुछ सेटिंग्स थी। तो यहाँ पर वीडियो में आपको प्ले करके दिखाता हूँ कुछ इस तरीके से हमारा टेक्स्ट आ रहा है। हम इस टेक्स्ट की लेंथ जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर हम इसे छोटा सा रखते हैं क्योंकि हमारे पास टेक्स्ट बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर मैं जल्दी से टेक्स्ट भी ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दूसरे टेक्स्ट भी यहाँ पर ऐड कर लिए हैं, जैसे कि मैंने पहले वाला टेक्स्ट आपको बताया था सेम तरीक़ेकार से। तो यहाँ पर मैं आपको वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके का हमारा वीडियो लग रहा है अब। और इसके बाद आपने मेक श्योर कर लेना है जो कि हमने ब्लैक लेबल जो ऐड किया था वो हमारी इमेज के साथ यहाँ पर फुल है। आप इसे इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। आपने इसकी ड्यूरेशन उतनी ही रखनी है जितनी के इमेज की हो। तो इसके बाद हम ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अगर आप कोई फ़िल्टर इस वीडियो में ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली आपने फ़िल्टर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप फ़िल्टर चेंज कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। तो मैं यहाँ पर कोई फ़िल्टर चेंज नहीं कर रहा, ओके पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर इफ़ेक्ट भी डाल सकते हैं, इफ़ेक्ट पर क्लिक कर कर यहाँ पर हम ग्लिच वाला जो इफ़ेक्ट है वो यहाँ पर ऐड करेंगे और इसकी वैल्यू कम कर देंगे। अगर हम पूरी वीडियो में ये ग्लिच वाला इफ़ेक्ट चाहते हैं तो हम इसे इस तरीके से एडजस्ट करेंगे। इसके बाद ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। तो हमारी वीडियो कुछ इस तरीके की बनी है। इसके बाद यहाँ पर हम म्यूज़िक को ऐड करना चाहते हैं तो म्यूज़िक के लिए आपने यहाँ पर म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर रिकॉर्ड का ऑप्शन है, आप यहाँ से अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको यहाँ पर म्यूज़िक का ऑप्शन मिल जाता है, आपने सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपने क्लिक करना है माय म्यूज़िक पर और यहाँ पर आपके पास जितने भी ऑडियो म्यूज़िक होंगे वो यहाँ पर आपको शो होंगे। अगर आप किसी वीडियो में से म्यूज़िक को निकालना चाहते हैं, एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि आपके पास कोई और टिकटॉक की वीडियो हो जिसका ऑडियो आपको पसंद हो, तो यहाँ पर आप एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम वीडियो पर क्लिक करना है आपने और यहाँ से कोई एक वीडियो आपने सेलेक्ट करनी है जिसका ऑडियो आप निकालना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास ये इंट्रो है, तो इस तरीके से आपने क्लिक करना है। अगेन यहाँ पर आपने ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑडियो यहाँ पर आ चुका है वीडियो में से। और इसके बाद बारी आती है सेव करने की सिंपली। तो यहाँ पर आपने ऊपर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने रेजोल्यूशन को सिलेक्ट करना है सेवन ट्वेंटी पी या थाउजेंड एटी पी जितने में भी आप करना चाहें। और सिंपली इसके बाद आपने सेव पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपकी वीडियो सेव होना शुरू हो जाएगी। तो गाइस सेम प्रोसेस से आप urdu poetry video editing कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में InShot video editor के साथ। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।